इस वीडियो सीरीज़ में हम C B S E twelfth I P twenty twenty one के लिए क्रैश कोर्स देख रहे हैं। ये crash course as per revise syllabus है जो सी बी एस ई ने प्रोवाइड किया था। इस क्रैश कोर्स को हम टोटल नाइन डेज़ में कवर करने वाले हैं, जिसमें से दो डे ऑलरेडी कवर हम कर चुके हैं। आज है DAY 3. सो DAY 3 में आज हम DataFrame देखेंगे। सो ये सारे टॉपिक्स DataFrame में हम कवर करने वाले हैं। DataFrame ए टू जेड आपके सिलेबस में जो पूरा है सारा कुछ हम कवर करेंगे। क्रैश कोर्स के लिए मैंने एक PDF प्रिपेयर की है। यदि आप चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर इसको परचेज कर सकते हैं, या फिर आप अपने नोट्स भी खुद से बना सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और DAY 3 पर चलते हैं और DAY 3 से हम इसको स्टार्ट करते हैं। सो DAY 3 में आज DataFrame में हम इन सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। फर्स्ट है Introduction to DataFrame. हम देखेंगे DataFrame क्या कहलाता है। उसके बाद हम बात करेंगे हम डिफरेंट Data Frames को किस तरीके से बना सकते हैं। सो इन, अ, तीन वे में हम देखेंगे DataFrame बनाना। ये तीनों वेज आपके सिलेबस में हैं, इसलिए हम इनको डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम DataFrame के attributes की बात करेंगे। उसके बाद हम DataFrame पर कुछ ऑपरेशंस देखेंगे, जिसमें DataFrame में से रोज़ एंड Columns को हम select करना सीखेंगे, रोज़ एंड Columns को हम ऐड करना, डिलीट करना और रोज़ एंड Columns के इंडेक्सेस के नेम को हम चेंज करना सीखेंगे। उसके बाद हम DataFrame की कुछ मेथड्स देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट मेथड है और एग्ज़ाम में आ सकती है। सैम्पल क्वेश्चन पेपर में भी ये सारी मेथड्स पर क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो इन सारी मेथड्स को हम देखेंगे। उसके बाद CSV और DataFrame कैसे एक दूसरे में हम चेंज कर सकते हैं, CSV से DataFrame बनाना और DataFrame से CSV में कन्वर्ट करना देखेंगे। CSV एक तरीके की फाइल है जिसको हम डिस्कस करेंगे, ये क्या कहलाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with, uh, first topic, that is introduction to data frames. So introduction to DataFrame में हम, uh, जैसे कि ऑलरेडी डे 1 में देख चुके हैं, पांडास के दो डेटा स्ट्रक्चर होते हैं। वैसे कई सारे डेटा स्ट्रक्चर्स होते हैं उसमें, जिसमें मेनली टू डेटा स्ट्रक्चर्स हैं जो आपके सिलेबस में है। पहला है सीरीज़, दूसरा है DataFrame. तो सीरीज़ ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, आज हम DataFrame को कवर करेंगे। सीरीज़ वन डी डेटा स्ट्रक्चर है, DataFrame two D data structure है। So DataFrame is a two dimensional data structure. ये दोनों डेटा स्ट्रक्चर्स हैं, ये वन डी है, ये टू डी है।
जो DataFrame होता है it is similar to spreadsheet, यानी कि एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जो आपने देखा होगा रोज एंड Columns रहते हैं, या एसक्यूएल में टेबल्स जो रहती हैं उसमें जो रोज एंड Columns रहते हैं उसके सिमिलर होता है। जैसे कि आप यहाँ पर एक एग्जाम्पल देख सकते हैं, ये एक DataFrame का एग्जाम्पल है। यहाँ पर ये रोज़ कहलाती हैं और ये Columns कहलाते हैं। यहाँ पर रोज़ के कुछ नेम होते हैं जिसको रो index बोलते हैं, Columns के कुछ नेम्स होते हैं उनको कॉलम index या कॉलम नेम बोलते हैं। इनको आप सीरीज़, Dictionary of Series भी कह सकते हैं। यहाँ पर आप देखें तो ये एक सीरीज़ जैसी है, तो यदि हम बहुत सारी सीरीज़ को आपस में एक साथ रख देते हैं तो वो DataFrame बन जाता है। तो ये DataFrame का एक एग्जाम्पल है। यहाँ पर ये डेटा है सारा, ये सब कुछ डेटा है। यहाँ पर ये डेटा, ये डेटा, ये, ये सारा कुछ डेटा है। DataFrame में ये जो नेम्स हैं, ये नेम इंटरनली 0 1 2 एज 2 होगा, इसको मैं यहाँ पर ही लिख देता हूँ 0 1 2 3 4 इस तरीके से दिया जाता है। यहाँ भी 0 1 2 3 4 ऐसे दिया जाता है। यहाँ पर जो नेम है ये इंटरनली दिए जाते हैं 0 1 2 3 4, या आप इनको चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर भी आप जो चाहें वो नेम इन रोज़ का दे सकते हैं। तो ये सब कुछ हम अभी देखेंगे आगे जैसे जैसे हम इस वीडियो में बढ़ेंगे। तो ये है Introduction to DataFrame. अब हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं DataFrame की। जैसा कि हम डिस्कस कर चुके हैं, इसके दो इंडेक्सेस होते हैं, एक रो index, दूसरा कॉलम index. ये रो index है और ये कॉलम index है। रो index को एक्सिस 0 और कॉलम को एक्सिस 1 बोलते हैं। इसको आप याद रख सकते हैं, क्योंकि कॉलम ये वर्टिकल होते हैं तो इसको आप 1 से याद रख सकते हैं। और जो दूसरा है रो, वो 0 है। ये जो रो है इसको हम एक्सिस 0 बोलते हैं। इसको आपको याद रखना है, इसका आगे हम यूज़ करेंगे। रो index को हम नॉर्मली index बोलते हैं और इसको हम कॉलम बोलते हैं। इसको आप index बोलेंगे और कॉलम index को कॉलम नेम बोलेंगे। ये जो रो index है और कॉलम नेम है, ये नंबर्स हो सकते हैं, लेटर्स हो सकते हैं या फिर कोई स्ट्रिंग भी हो सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं ये नंबर्स हैं, ये स्ट्रिंग्स हैं।
DataFrame is value mutable and size mutable. DataFrame की हम वैल्यूज़ चेंज कर सकते हैं, जैसे यहाँ 36 है, 36 की जगह आप 99 करना चाहें तो ये चेंज हो सकता है। साइज़ म्यूटेबल का मतलब है अभी यहाँ पर 1 2 3 4 5 Columns हैं, आप चाहें तो यहाँ पर सिक्स कॉलम, सिक्स कॉलम ऐड कर सकते हैं और भी चाहें तो कई सारी रोज़ ऐड कर सकते हैं। दैट मीन्स ये वैल्यू म्यूटेबल भी है, साइज़ म्यूटेबल भी है। A column can have values of different types. एक कॉलम में डिफरेंट टाइप्स की वैल्यूज़ हो सकती हैं, तो एक कॉलम में, अ, नंबर्स और स्ट्रिंग एक साथ भी हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं DataFrame क्रिएशन। एक बात और आपको याद रखना है कि DataFrame में जितने भी Columns होंगे, एक कॉलम की सिंगल डेटा टाइप होगी। जैसे हमने सीरीज़ में देखा था, सिंगल कॉलम की सिंगल डेटा टाइप होती है, सीरीज़ में एक ही डेटा टाइप होती है। ऐसे ही आप इसको एक सीरीज़ जैसा मान सकते हैं, ये दूसरी सीरीज़, तो सारे ही कॉलम की सिंगल सिंगल डेटा टाइप होगी, अलग-अलग। तो यहाँ पर आप जैसे ये देख रहे हैं तो इसकी डेटा टाइप इंटीजर होगी। ऐसे ही दूसरा कॉलम है, यदि इंटीजर और स्ट्रिंग साथ में है तो इसकी डेटा टाइप ऑब्जेक्ट होगी। तो एक कॉलम में एक ही डेटा टाइप यहाँ पर असाइन होगी। अब हम बात कर लेते हैं DataFrame Object Creation की। तो आपको पता होगा, अ, पाइथन में सब कुछ ऑब्जेक्ट होता है, सो DataFrame भी एक ऑब्जेक्ट है जिसको हम क्रिएट करना अब देखने वाले हैं। सबसे पहली चीज़, आपको पांडास लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि DataFrame पांडास के अंदर होता है, इसलिए पांडास का यूज़ करके ही हम DataFrame को बनाएंगे। DataFrame को बनाने के लिए आप पांडास को इंपोर्ट करेंगे, फिर लिखेंगे pandas dot DataFrame, D and F capital रहेगा, उसके बाद ये ब्रैकेट्स रहेंगे, चूँकि DataFrame एक फंक्शन है जिसका आप यूज़ करेंगे DataFrame बनाने के लिए। तो फंक्शंस और मेथड्स आप इसको बोल सकते हैं, फंक्शन या मेथड। तो फंक्शन और मेथड में ये ब्रैकेट्स रहते हैं। तो आप लिखेंगे पांडास डॉट DataFrame और ये ब्रैकेट्स रहेंगे। इसके अंदर हम डेटा देंगे जिसके लिए हमको DataFrame बनाना है। जब आपका DataFrame बन जाएगा तो ये एक DataFrame ऑब्जेक्ट या सिंपल आप वेरिएबल बोल सकते हो, रिटर्न करेगा DataFrame का, जिसको आप किसी भी DataFrame ऑब्जेक्ट में या वेरिएबल में स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर आप जो चाहें वो नेम दे सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे यही चीज़ लिखी हुई है, DataFrame object is equal to pandas dot DataFrame देन ब्रैकेट्स. इसके बाद यहाँ पर जो डेटा और पैरामीटर्स हमको देना है वो होंगे। तो यहाँ पर data parameter है index, columns, dtype और कॉपी। इनमें से data, index, column and dtype important है, कॉपी पैरामीटर इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हम कॉपी पैरामीटर के अलावा बाकी सारे पैरामीटर्स डिस्कस करेंगे। data parameter में हम जो डेटा है, ये जो डेटा है ये डेटा देंगे। index पैरामीटर में हम ये यहाँ पर जो नेम हमको असाइन करना है हम वो देंगे। यदि हम नेम असाइन करते हैं तो वो नेम्स आएंगे, यदि नहीं असाइन करते हैं तो 0 1 2 3 4 बाय डिफ़ॉल्ट आएगा। कॉलम पैरामीटर में हम कॉलम के नेम्स असाइन करेंगे, जैसे यहाँ first name, last name, age, comedy score और रेटिंग स्कोर लिखा है। यदि हम ये असाइन नहीं करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट 0 1 2 3 और 4 आएंगे, और आगे यदि कॉलम है तो 5 6 इस तरीके से आएंगे। इसके बाद dtype, dtype का यूज़ हम डिफरेंट columns की डेटा टाइप देने के लिए करेंगे। तो इन सारे, इन चार पैरामीटर्स को हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं data parameter. So DataFrame creation हम data parameter में डेटा देकर कर सकते हैं। data parameter में हम तीन तरीके का डेटा देंगे, Dictionary of List या Dictionary of Series, दूसरा List of List या लिस्ट ऑफ Dictionaries, तीसरा टेक्स्ट फाइल या CSV फाइल। तीनों को हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला है From Dictionary of List. सो ये है From Dictionary of List. So dictionary ये बनती है ऐसी, Dictionary of List that means यहाँ पर की होगी, वैल्यू होगी लिस्ट की, कॉमा यहाँ पर की होगी, कोलन डिक्शनरी लिस्ट होगी, यहाँ की कोलन लिस्ट होगी, कॉमा सेपरेट करके, और लास्ट में फिर ब्रैकेट बंद हो जाएगा। सो ये कहलाती है लिस्ट, Dictionary of List. ये डिक्शनरी है ऑफ लिस्ट, ये लिस्ट है। सो हम Dictionary of List बनाएंगे, फिर इससे DataFrame बनाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले मैंने इंपोर्ट पांडास किया, यहाँ पर इसको एक एलियाज नेम दिया, उसके बाद डी बनाई डिक्शनरी। सो ये Dictionary of List है, यहाँ पर मैंने की दी और वैल्यू में मैंने एक लिस्ट दी, दूसरा यहाँ पर की दी, फिर वैल्यू में लिस्ट दी, फिर की दी, फिर लिस्ट दी, फिर की और वैल्यू में लिस्ट, की वैल्यू में लिस्ट, और फिर मैंने यहाँ पर डिक्शनरी को क्लोज कर दिया।
सो ये Dictionary of List डी बन गई मेरी। ठीक है, ये नॉर्मल डिक्शनरी है, बस वैल्यू में मैंने एक लिस्ट दी है। जैसे फर्स्ट नेम है तो पाँच मैंने one two three four five five names दे दिए, फिर लास्ट नेम पाँच लोगों के लास्ट नेम दे दिए, फिर पाँच लोगों की एज दे दी, फिर कॉमेडी स्कोर दे दिया, रेटिंग दे दी। तो पाँच पाँच वैल्यूज़ मैंने सारे ही वैल्यू पैरामीटर में डिक्शनरी में असाइन कर दी। उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने जैसा यहाँ पर आपको बताया था, यहाँ पर मैं लिखूँगा D F is equal to pandas, या उसका मैंने एलियाज लिया है तो पी डी, एलियाज मैंने इसको यहाँ पर दिया है तो यहाँ पर लिख दूंगा P D dot DataFrame. यहाँ पर अब data parameter हम देख रहे हैं, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा data is equal to, data क्या है मेरा, ये डिक्शनरी, तो डी मैं यहाँ पर दे दूंगा। इसको क्लोज कर दिया। क्लोज करने के बाद यहाँ पर डी एफ में मेरा DataFrame बन जाएगा। वही चीज़ आप देखेंगे मैंने यहाँ पर की है। आप चाहते हैं तो डेटा इज इक्वल टू लिख सक-, लिख सकते हैं या फिर डायरेक्टली डी भी दे सकते हैं। डायरेक्टली ये डी दे दूंगा मैं, तो पाइथन इंटरनली उसको data parameter में ही असाइन करेगा। तो अब हम देखते हैं DataFrame कैसे बनेगा। तो ये मेरा यहाँ पर आउटपुट आ गया, DataFrame बन गया। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो फाइव वैल्यूज़ थी वो एक कॉलम में आएंगी ये, और इस कॉलम का नेम क्या होगा, जो इस डिक्शनरी की की थी फर्स्ट नेम। तो फर्स्ट नेम में पांच वैल्यूज़ आ गई, फिर लास्ट नेम में, ये लास्ट नेम में फाइव वैल्यूज़ आ गई, फिर एज में ये फाइव वैल्यूज़, फिर कॉमेडी स्कोर ये फाइव वैल्यूज़, फिर रेटिंग स्कोर ये फाइव वैल्यूज़ आ गई। और यहाँ पर हमने index parameter नहीं दिया है, हमने और कोई पैरामीटर नहीं दिया है। देखिए आप यहाँ पर डेटा था, index, columns और dtype, हमने सिर्फ data parameter का यूज़ किया है और कोई पैरामीटर नहीं दिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कॉलम जो थे उसके नेम जो आए हैं वो डिक्शनरी की कीज से आए हैं, और जो index, रो index आए हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट 0 1 2 3 4 आए हैं। तो यदि हम डिक्शनरी से, Dictionary of List से DataFrame बना रहे हैं तो डिक्शनरी की जो कीज़ रहेंगी वो कॉलम के नेम हो जाएंगे और जो डिक्शनरी की वैल्यूज़ रहेंगी वो columns बन जाएंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम Dictionary ऑफ सीरीज़। तो यहाँ पर भी सेम है, Dictionary ऑफ सीरीज़, ये Dictionary है। Dictionary ऑफ सीरीज़ क्या हुआ, की रहेगी और वैल्यू में सीरीज़ रहेगी। सीरीज़ जो हम ऑलरेडी, अ, डे टू में पढ़ चुके हैं। फिर की रहेगी, फिर पांडास की सीरीज़ रहेगी। इस तरीके से कॉमा सेपरेट करके, अ, वैल्यू की और पेयर रहेंगे, की और वैल्यू पेयर रहेंगे, ये की ये वैल्यू पेयर। ठीक है, तो यहाँ पर भी वही चीज़ है, यहाँ फर्स्ट नेम है और यहाँ पर मैंने जो लिस्ट दी थी लास्ट केस में, यहाँ पर मैंने सीरीज़ दी है। सीरीज़ कैसे बनाई है, पी डी डॉट सीरीज़। जैसे हम सीरीज़ बनाते हैं, लास्ट क्लास में हमने देखा था डे टू में, पी डी डॉट सीरीज़ लिखा, एस कैपिटल है, और यहाँ पर मैंने एक लिस्ट पास कर दी, तो ये एक सीरीज़ बन जाएगी। तो मैंने यहाँ सीरीज़ पास की। अगेन यहाँ पर की और वैल्यू सीरीज़ है, की वैल्यू एक सीरीज़ है, की वैल्यू एक सीरीज़ है, अगेन की वैल्यू एक सीरीज़ है। अब अगेन यहाँ पर मैं सेम चीज़ करूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं df is equal to P D dot DataFrame, D capital F capital, और यहाँ पर मैंने डेटा पास कर दिया जो कि डी है, ये डी हमने यहाँ पर बनाया है। तो जब भी हम Dictionary से DataFrame बनाते हैं तो उसकी जो की है वो कॉलम का नेम बन जाता है और जो वैल्यू है वो खुद कॉलम की वैल्यूज़ बन जाएगी। तो ये फाइव वैल्यूज़ यहाँ पर आ गई। सिमिलरली लास्ट नेम ये कॉलम नेम बन गया, फाइव वैल्यूज़ यहाँ आ गई। एज कॉलम नेम बन गया, ये फाइव वैल्यूज़ यहाँ आ गई, फोर्टी टू थर्टी एट, देखिए forty two thirty eight. Comedy score column name, ये वैल्यूज़, कॉलम नेम, ये सारी वैल्यूज़ यहाँ पर आ गई। और यहाँ पर मैंने index नहीं दिया है, तो index बाय डिफ़ॉल्ट क्या आया, zero one two three four. तो यहाँ पर जब भी हम Dictionary से DataFrame बनाएंगे, Dictionary की जो कीज़ होंगी वो कॉलम नेम बन जाएगा और उसके रो index by default zero one two three four आएंगे यदि आप index नहीं देते हैं तो। दूसरा वे, दूसरा वे है From List of List and और list of Dictionary. So list of list से देखेंगे, फिर हम लिस्ट ऑफ Dictionary से देखेंगे। सो लिस्ट ऑफ लिस्ट क्या हुआ, ये लिस्ट है, लिस्ट ऑफ लिस्ट में इसके अंदर भी कुछ लिस्ट है। सो लास्ट केस में हमने देखा था कि यहाँ पर जो चीज़ मैंने दी थी वो columns बन रही थी। अब जब हम लिस्ट ऑफ लिस्ट का केस देखेंगे तो यहाँ पर मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ, उसके अंदर कई लिस्ट दी हैं।
तो एक लिस्ट में जो वैल्यूज़ हैं वो एक रो को यहाँ पर रिप्रेजेंट करती हैं। तो यहाँ पर जब मैं इसको DataFrame को बनाऊँगा P D dot DataFrame और ये एक लिस्ट है, यहाँ पर मैंने लिस्ट पास कर दी एल ये जो एल था मैंने यहाँ पर पास कर दिया। तो अब यहाँ पर DataFrame डी एफ बनेगा। सो डी एफ में जब आप देखेंगे Sheldon copper forty two nine twenty five, Sheldon copper forty two nine twenty five, तो एक रो यहाँ पर आई। तो यहाँ पर जो मैंने दिया वो रो यहाँ पर आ गई। सेकंड जो मैंने दिया तो सेकंड रो में आ गया। इस तरीके से ये सारी रोज़ यहाँ पर जो मैंने दी वो यहाँ पर आ गई। यहाँ पर आपने सिर्फ data parameter दिया, ना ही index दिया, ना ही कॉलम पैरामीटर दिया, ना ही dtype दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि हम सिर्फ अभी data parameter देख रहे हैं, सिर्फ data parameter देख रहे हैं। So data is equal to L दे सकते हैं आप या ओनली एल दे सकते हैं, ये दोनों चलेंगे। तो यहाँ पर हमने ओनली एल दिया है। अगर हम ये तीनों पैरामीटर नहीं देते हैं तो ये तीनों बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं। तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट क्या है, index क्या डिफ़ॉल्ट है, ज़ीरो से लेके one two three four, column भी ज़ीरो से लेके one two three four start हो जाएंगे और डेटा टाइप भी इंटरनली असाइन हो जाएगी इन सारे columns को। तो यहाँ पर आपने देखा जो कॉलम था वो भी zero one two three four internally आया। इससे पहले जब हम Dictionary से बना रहे थे तो जो Dictionary की कीज़ थी, first name, last name, age, comedy score और रेटिंग, वो कॉलम के नेम आ रहे थे। तो जो लिस्ट के केस में हम List of List से बना रहे हैं वहाँ पर zero one two three four by default यहाँ पर आएगा। नेक्स्ट है list of Dictionary. So list of Dictionary क्या होगा, ये लिस्ट है, List of Dictionaries. सो इसके अंदर Dictionaries होंगी। सो आपको पता है, जैसे कि हमने ऊपर देखा List of List के केस में जो इंटरनल हम लिस्ट देते हैं वो रो को रिप्रेजेंट करती है। ये फर्स्ट रो, ये सेकेंड रो, ये थर्ड रो। तो यहाँ पर भी जो लिस्ट होगी ये लिस्ट है, इसके अंदर मैंने Dictionaries बनाई हैं। ये Dictionary, first dictionary comma second dictionary comma third dictionary. तो ये Dictionary भी रो को ही रिप्रेजेंट करेगी। ये फर्स्ट रो, ये सेकेंड रो, ये थर्ड रो, ये फोर्थ रो और ये फिफ्थ रो।
तो यहाँ पर कैसी डिक्शनरी बनी है आप देखिए इसको ध्यान से। First name Sheldon, last name Cooper, age 42। तो जो मेरी फर्स्ट रो है उसके फर्स्ट नेम में शेल्डन आ जाएगा, लास्ट नेम में कॉपर आ जाएगा, एज में 42 आ जाएगा, कॉमेडी स्कोर में 9 आ जाएगा, रेटिंग में 25 आ जाएगा। तो यहाँ पर जो आप डिक्शनरी दे रहे हैं वो क्या है, कॉलम नेम है और उसकी वैल्यू है, कॉलम नेम है और उसकी वैल्यू है। जो सेकंड डिक्शनरी दे रहे हैं कॉलम नेम है उसकी वैल्यू है। तो फर्स्ट नेम में राज, लास्ट नेम में कूथरापल्ली, कूथरापल्ली, फिर उसके बाद एज में 38, सो एज में 38, इस तरीके से 725 आ जाएगा। सो यहाँ पर जो डिक्शनरी दे रहे हैं उसमें आपको कॉलम नेम देना पड़ेगा और उसकी वैल्यू देना पड़ेगी। अगर मैं और कोई रो ऐड करना चाहूँ तो यहाँ कॉमा करके एक और डिक्शनरी ऐड कर सकता हूँ लिस्ट के अंदर, इसको हटा के। तो यहाँ पर मुझे कॉलम का नेम देना पड़ेगा और उसकी वैल्यू, कॉमा कॉलम का नेम फिर उसकी वैल्यू। तो इस तरीके से ये एक रो यहाँ पर ऐड होगी। तो जब हम लिस्ट का यूज़ करके DataFrame बनाते हैं तो हम रोज़ ऐड करते हैं, और जब हम डिक्शनरी का यूज़ करके बना रहे थे DataFrame को तब हम ये जो वैल्यू देते थे वो columns में ऐड होती थी। तो ये दोनों तरीके से हमने देखा। अब थर्ड वे देखते हैं यूजिंग टेक्स्ट फाइल और CSV file. So text file या CSV file का यूज़ करके हम DataFrame को किस तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा CSV file क्या कहलाती है। टेक्स्ट फाइल तो आपको पता है, normally dot T X T format वाली फाइल टेक्स्ट फाइल कहलाती है। CSV file क्या कहलाती है? CSV का फुल फॉर्म होता है कॉमा एस से सेपरेटेड, we से वैल्यूज़। तो ये फुल फॉर्म हुआ कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़। अब ये कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ से क्या मतलब है, यहाँ पर जो भी फाइल में डेटा रहेगा वो कॉमा सेपरेटेड रहेगा। कैसे रहेगा देख लेते हैं। सो यदि आप टेक्स्ट फाइल लेते हैं या CSV file, दोनों ही फाइल में जो डेटा रहेगा उसको कॉमा सेपरेटेड होना चाहिए। कैसे होना चाहिए चलिए देख लेते हैं। मान लिया ये data dot C S V file है, इस फाइल में क्या है, ये डेटा लिखा हुआ है। तो इस डेटा का यूज़ करके हमको DataFrame बनाना है। सबसे पहले डेटा को समझ लेते हैं, डेटा किस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है। आप यहाँ पर DataFrame देखिए, ये मुझे आउटपुट आने वाला है। सो यहाँ पर जो रोज़ हैं इंक्लूडिंग कॉलम नेम वो यहाँ पर लिखी हुई है। First name, last name, age, comedy score, rating. फिर Sheldon Cooper 42 925 second row है। फिर थर्ड रो है एज राज कूतरापल्ली 38 725 यहाँ पर है। सो इस तरीके से ये सारी रोज़ दी हुई हैं। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट नेम लिखा है, फिर कॉमा। यहाँ पर देखिए first name comma last name comma age, तो एक रो की सारी वैल्यूज़ कॉमा सेपरेट होके लिखी हुई है। फिर दूसरी रो की भी इसी तरीके से कॉमा सेपरेट होके लिखी हुई है। फिर तीसरी रो में थर्ड, फोर्थ, फाइव, फिफ्थ सारी रोज़ इसी तरीके से लिखी हुई है, इंक्लूडिंग कॉलम नेम्स भी, Columns नेम भी कॉमा सेपरेट करके लिखे हुए हैं। इसी को हम बोलते हैं कॉमा सेपरेट वैल्यूज़ फाइल, जिसमें सारे Columns की वैल्यू कॉमा सेपरेट करके लिखी हुई होती है। तो ये आप समझ गए CSV फाइल क्या कहलाती है। यदि आप डॉट टी एक्स टी फाइल भी लेते हैं, data dot T X T, उसमें भी इसी तरीके से डेटा लिखा रहना चाहिए। जो भी डेटा रहेगा वो कॉमा सेपरेट रहना चाहिए। आप चाहें तो कॉमा की जगह हैशटैग सेपरेट या कोई भी स्पेशल कैरेक्टर या जो चाहें आप उससे सेपरेट कर सकते हैं। ए ए ए से मैं सेपरेट कर दूं। इस चीज़ को हम जब रीड सी एस वी और to C S V chapter six में अभी वीडियो में आगे ही पढ़ेंगे उसमें, और इसको अच्छे से देखेंगे। तो आप इसको हैशटैग, डॉलर या किसी भी पर्टिकुलर सिंबल से सेपरेट कर सकते हैं सारी वैल्यूज़ को। तो इन सारी वैल्यूज़ को आप जिससे चाहें उससे सेपरेट कर सकते हैं। अभी आप इसको ऐसा समझिए कि ये सारी वैल्यूज़ कॉमा से ही सेपरेटेड हैं। तो इसका DataFrame हम किस तरीके से बना सकते हैं। सो इंपोर्ट पांडाज एस पी डी हमको करना पड़ेगा। देन हम DataFrame बनाएंगे P D dot read C S V से। रीड सी एस वी एक फंक्शन है जिसका हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, read underscore C S V, small में है सारा, फिर ब्रैकेट्स हैं, ये पांडास के अंदर ही है तो हम P D dot read C S V करेंगे, जैसे हमने किया था P D dot DataFrame का यूज़। तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे P D dot read C S V. इसके अंदर हम प्रोवाइड करेंगे अपनी C S V file data dot C S V. Data dot C S V ये रही, ये मैंने प्रोवाइड की। तो ये क्या करेगा, ये एक DataFrame बना देगा जिसको हमने डी एफ में रख लिया। जब हम इसको प्रिंट करेंगे तो कुछ इस तरीके से DataFrame प्रिंट हो जाएगा। जो फर्स्ट रो है फाइल की वो कॉलम नेम बन जाएंगे और बाकी रोज़ जो हैं वो DataFrame की वैल्यूज़, डेटा वैल्यूज़ रोज़ बन जाएंगी।
यदि आप यहाँ पर dot T X T file भी देते हैं, data dot T X T, उसमें भी डेटा कॉमा सेपरेट ही रहना चाहिए। जैसा कि हमने डिस्कस किया, और किसी सिंबल से भी सेपरेट हो सकता है, उसको हम अभी चैप्टर सिक्स में कवर करने वाले हैं। अभी आप इसको समझिए कि जो डेटा है वो कॉमा सेपरेट ही है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल सिंपल तरीके से P D dot read C S V करेंगे और अपने सी एस वी फाइल को यहाँ दे देंगे data dot C S V, तो आपका DataFrame बन जाएगा। तो इस तरीके से हमने तीन वेज देखे जिसके थ्रू आप DataFrame बना सकते हैं। ये तीन हैं, from dictionary of list, list of dictionaries and from text file और सी एस वी फाइल। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अदर पैरामीटर्स की जो रिमेनिंग थे हमारे, जिसमें था index parameter, कॉलम और dtype parameter. तो सबसे पहले हम एक DataFrame बना लेते हैं। लिस्ट ऑफ लिस्ट से हम DataFrame बनाएंगे। तो कैसे बनाएंगे? सबसे पहले लिस्ट ऑफ लिस्ट लिखा, यहाँ पर डिफरेंट रोज़ लिखी, ये डिफरेंट रोज़ हैं। तो D P D dot DataFrame, यहाँ पर हमने लिस्ट एल पास की, ये वाली लिस्ट, तो हमारा DataFrame कुछ इस तरीके से बन गया, जिसमें ये बाय डिफ़ॉल्ट आए इंडेक्सेस, कॉलम नेम भी बाय डिफ़ॉल्ट आए zero one two three four. अब यदि मैं चाहता हूँ कि इनको मैं अपने हिसाब से दूँ, अपने अकॉर्डिंगली चेंज करूँ, तब मुझे इन पैरामीटर्स का यूज़ करना पड़ेगा। Index, कॉलम, dtype का भी यूज़ हम देखेंगे। सो इन Columns की बाय डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप भी इंटरनली डिसाइड हो गई होगी। यदि मैं चाहता हूँ उनकी डेटा टाइप भी चेंज करना, तब मुझे dtype parameter का यूज़ करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे हम। सबसे पहले आप इस कमांड को देखिए, कितनी सिंपल तरीके से मैंने इसको लिखा था, D F is equal to P D dot DataFrame और लिस्ट एल पास कर दी। अब हम इसको क्या करेंगे, हम लिखेंगे P D dot DataFrame, वैसे ही जैसे अभी तक हम कर रहे थे, data is equal to L, data is equal to L, या आप इस तरीके से डायरेक्टली एल भी पास कर सकते हैं। अब यदि मुझे कॉलम के नेम भी देना है DataFrame बनाते टाइम, तब मैं करूँगा comma index is equal to index name और कॉलम नेम दोनों देना है मुझे, और यहाँ पर index के नेम्स दे दूंगा, comma columns is equal to यहाँ कॉलम नेम दे दूंगा, comma D type Is equal to जो भी मुझे डी टाइप देना है वो दे दूंगा और ब्रैकेट क्लोज करूंगा तो ये मेरा DataFrame बन जाएगा with my indexes, my column name and my data type. तो वही मैंने यहाँ पर किया है, देखिए। अब मैंने index क्या दे दिए, ये वाले index 0 1 2 3 4 के, अ, डिफ़ॉल्ट को चेंज करके P one, P two, P three, P four, P five. तो आप देखेंगे अब जो DataFrame बनेगा उसमें P one, P two, P three, P four, P five होगा। कॉलम नेम ये होंगे, तो देखिए ये आ गए। पहले क्या थे 0 1 2 3 4 5, 0 1 2 3 4 थे, अब ये आ गए। अब हमने डेटा टाइप यहाँ पर क्या कर दिया है, फ्लोट, सारे ही columns को फ्लोट दे दिया। तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यूज़ थी इनका डेटा टाइप ऑब्जेक्ट ही रहेगा। ये वाली जो डेटा वैल्यूज़ थी इनका डेटा टाइप आप देखिए क्या हो गया, अब यहाँ पर डेसिमल वैल्यूज़ आ रही हैं जो कि हमने यहाँ पर फ्लोट दिया था। तो इस तरीके से आप इन तीनों पैरामीटर्स का यूज़ करके index, कॉलम और डेटा टाइप को चेंज कर सकते हैं। To change the data type of already existing DataFrame you can use S type function. यदि DataFrame ऑलरेडी बन चुका है, ये ऑलरेडी आप बना चुके हैं डी एफ में, और फिर भी आप इसकी डेटा टाइप चेंज करना चाहते हैं columns की, तब आपको यूज़ करना पड़ेगा D F dot S type, और फिर यहाँ पर आपको जिस भी कॉलम की डेटा टाइप देना है उस कॉलम का नेम Dictionary में और उस कॉलम की डेटा टाइप यहाँ पर देना पड़ेगी। तब सिर्फ एक ही कॉलम की डेटा टाइप चेंज होगी। यदि आप और भी columns की चेंज करना चाहते हैं तो आपको Dictionary में उस तरीके से देना पड़ेगा। जैसे आपने Dictionary बनाई एज, यहाँ पर देना है फ्लोट, तो आपने फ्लोट दे दिया, कॉमा कॉमेडी स्कोर फ्लोट, फिर Dictionary क्लोज कर दी, तो अब दो डे-, दो columns की डेटा टाइप चेंज हो जाएगी। और इसको इक्वल टू आपको नए DataFrame डी एफ में असाइन फिर से कर देना है। आप सेम DataFrame में असाइन करेंगे तो जो नया DataFrame बनेगा उसका नाम भी डी एफ ही हो जाएगा। यदि आप देते हैं D F one is equal to D F dot S type और यहाँ पर वैल्यूज़ दे देते हैं, तब नया DataFrame डी एफ वन बन जाएगा। तो आप जिसमें चाहते हैं उसी DataFrame को चेंज करना चाहते हैं तो D F is equal to D F dot S type कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं अब DataFrame attributes. So DataFrame D F आपने बनाना सीख लिया।
अब DataFrame df की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उन, उन्हीं प्रॉपर्टीज़ को हम attributes बोलते हैं। ये सारे attributes हैं DataFrame के। इन सारे attributes को एक एक करके हम देखेंगे। तो यहाँ पर मैं एक DataFrame df बना रहा हूँ। सबसे पहले मैंने इंपोर्ट पांडाज एसपीडी किया, फिर Dictionary ली, उससे DataFrame df बना दिया। यहाँ पर Dictionary डी दी, indexes student one two three यहाँ पर दिए। DataFrame को जब मैं प्रिंट करूँगा तो इस तरीके से कुछ DataFrame बन जाएगा, जिसमें कॉलम, रोल नंबर, नेम और परसेंटेज है और indexes student one two three है। ये मेरी रोज़ में डेटा है। अब हम इस DataFrame df पर attributes अप्लाई करके उनकी वैल्यूज़ चेक करेंगे। हम इन सारे attributes को एक एक करके अप्लाई करेंगे। इसको हम कैसे अप्लाई करेंगे? हम करेंगे df, DataFrame जो df बनाया है, डॉट एट्रीब्यूट नेम, यहाँ पर जो एट्रीब्यूट नेम है वो देंगे। जैसे हमें करना है df dot T, सो ये टी ट्रांसपोज कर देगा DataFrame को। क्या है ट्रांसपोज, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला एट्रीब्यूट जो हम देखने वाले हैं वो है df dot T transpose. Transpose का मतलब होता है रोज़ और columns को इंटरचेंज कर दो, इनको रोज़ बना दो और रोज़ को columns बना दो। सो वन टू थ्री जो कि कॉलम था अब रो बन जाएगा। तो ये जो कॉलम नेम था वो यहाँ पर रो index बन जाएगा। तो आप डी एफ डॉट टी करते हैं तो आपका DataFrame ट्रांसपोज हो जाएगा। इसको बोलते हैं ट्रांसपोज। रोज़ को columns में और columns को रोज़ में चेंज कर दिया। दूसरा है एक्सिस। एक्सिस क्या करता है? एक्सिस का मतलब होता है दो ही एक्सिस होती हैं DataFrame में, रोज़ होते हैं और columns. सो रोज़ में कॉलम नेम से हम यहाँ पर देते हैं और ये यहाँ पर रोज़ में रो index होते हैं और कॉलम में कॉलम नेम होते हैं। तो एक्सिस रोज़ और columns के नेम आपको इंडेक्सेस को दे देता है। आप करेंगे डी एफ डॉट एक्सिस, तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट वन टू थ्री मिल जाएगा। ये आपको कॉमा सेपरेट होके एक और वैल्यू मिलेगी जिसमें कॉलम नेम्स होंगे। इसके बाद columns attribute D F dot columns करने पर सारे columns के नेम आ जाएंगे। ये columns के नेम थे तो वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। दूसरा होता है index, D F dot index करूँगा तो यहाँ पर आपको सारे इंडेक्सेस मिल जाएंगे, स्टूडेंट वन टू थ्री। यदि आपको दोनों एक साथ चाहिए तो आप D F dot axis use कर सकते हैं।
सारे Columns की डेटा टाइप आपको चेक करना है, तो आप कैसे चेक करेंगे? Using D type attribute. So D F dot D type लिखने से डी टाइप से यहाँ पर आपको याद रखना है एस भी लगा हुआ है क्योंकि यहाँ पर मोर देन वन Columns हैं। जब सीरीज़ पढ़ रहे थे हम तब हमने पढ़ा था डी टाइप, क्योंकि उसमें एक ही कॉलम था, यहाँ पर डी टाइप्स है। So D F dot D types करने पर मुझे सारे Columns की डेटा टाइप मिल जाएगी। तो ये सारे Columns हैं और उनकी डेटा टाइप यहाँ पर मिल गई। ये जो आउटपुट आता है एक सीरीज़ के फॉर्म में आता है, इसलिए यहाँ पर इस सीरीज़ की भी डेटा टाइप ऑब्जेक्ट दी हुई है। सारे Columns की डेटा टाइप यदि आपको चेक करना है तो आप लिख सकते हैं D F dot D types. मुझे चेक करना है कि मेरा जो DataFrame बना है वो एम्प्टी है या नहीं, सो मैं चेक कर सकता हूँ D F dot empty से। यदि फॉल्स आता है that means मेरा DataFrame एम्प्टी नहीं है, यदि ट्रू आता है इसका, अ, मतलब मेरा DataFrame एम्प्टी है। एट, जैसा कि सीरीज़ में हमने देखा था, एट से किसी हम पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। सिमिलरली I eight से भी हम किसी पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। जब मैं एट यूज़ करता हूँ तब मुझे कॉलम के नेम और रो के नेम जो है, रो index है, उनको देना पड़ता है। और यहाँ पर जब आई एट यूज़ करूँगा तो जो इंटरनली असाइंड इंटीजर वैल्यूज़ हैं या पोजीशन बोल सकते हैं आपको, वो मुझे यहाँ पर देना पड़ेगी। यदि मैं आई एट यूज़ कर रहा हूँ तब मैं पोजीशंस दूंगा। इंटरनली असाइंड पोजीशंस क्या होती हैं रोज़ के लिए? ज़ीरो से लेके स्टार्ट होती हैं, लेंथ माइनस वन तक जाती है। सिमिलरली Columns के लिए भी ज़ीरो से स्टार्ट होती हैं और लेंथ माइनस वन तक जाती है। तो जब आप आई एट यूज़ करें तो आप पोजीशंस यूज़ करें, जब आप एट यूज़ करें तो एक्चुअल जो रोज़ और Columns के नेम हैं उनको यूज़ करें। रो index और कॉलम index है, जैसे कि ये रो index और कॉलम index. जब आप आई एट यूज़ करें तब आप करेंगे इनको असाइंड पोजीशन वैल्यूज़। चलिए देखते हैं क्या है। सो एट और आई एट का यूज़ करके हम किसी पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। तो मैं लिखूंगा डी एफ डॉट एट, यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा index और कॉलम। कैसे यूज़ करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है एट index, index स्टूडेंट टू दिया मैंने, कॉलम नेम दिया, तो स्टूडेंट टू और कॉलम नेम में क्या वैल्यू है वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। वैशाली, देखते हैं क्या वैल्यू है। index स्टूडेंट टू और कॉलम नेम में क्या वैल्यू है यहाँ पर, वैशाली, तो वैशाली यहाँ पर प्रिंट हो गया। सिमिलरली वन और ज़ीरो पर क्या वैल्यू है, आई एट लिखता हूँ मैं, यहाँ पर भी पहले index है फिर कॉलम है। सो index वन स्टूडेंट टू और वन नेम, तो यहाँ पर भी वैशाली ही प्रिंट होगा।
तो ये Vaishali, okay, ji one and zero, देखते हैं इसको क्या है, वन एंड ज़ीरो है, सॉरी। तो ये वन है स्टूडेंट टू और ज़ीरो रोल नंबर है, तो यहाँ पर टू है तो टू प्रिंट हो जाएगा, टू प्रिंट हो गया। यहाँ पर मैंने पोजीशंस दी हैं, यहाँ पर मैंने एक्चुअल नेम दिए हैं। नेक्स्ट है L O C. L O C से आप स्लाइस निकाल सकते हैं। कैसे यूज़ करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है। मैं लिखूँगा D F dot L O C, इस यहाँ पर ब्रैकेट्स लगाऊंगा, वहाँ पर मुझे देना है start row index then end row index, colon करके यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ पर एंड होगा, कॉमा कॉलम का स्टार्ट, कोलन कॉलम का एंड, यहाँ पर नेम दूंगा मैं। सिमिलरली I L O C होता है, इसमें भी सेम मुझे देना पड़ता है, रोज़ के start and end and column के स्टार्ट एंड एंड, लेकिन आई यहाँ पर लगा हुआ है, इसका मतलब है यहाँ पर मैं पोजीशंस दूंगा और यहाँ पर मैं एक्चुअल नेम दूंगा, जैसे मैंने एट और आई एट में किया। तो देखते हैं एल ओ सी को, D F dot L O C student one, और फिर मैंने यहाँ पर दिया है कोलन, और फिर इसके बाद कोई वैल्यू नहीं दी है। इसका मतलब है स्टूडेंट टू से स्टार्ट करो, देन यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है, इसका मतलब है अप टू एंड। उसके बाद ये हो गया मेरा आ, आ, रो index. उसके बाद यहाँ पर कॉलम index है, नेम से स्टार्ट करो परसेंटेज तक। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टूडेंट टू से रो स्टार्ट हुई लास्ट तक, स्टूडेंट थ्री तक, और यहाँ पर Columns नेम से स्टार्ट हुए परसेंटेज तक। देखिए ये मेरा पूरा DataFrame था। इस DataFrame में स्टूडेंट टू से स्टार्ट करो अप टू एंड तक, तो ये दो रो हो गई, ये दो रो हो गई ऐसा। अब उसमें Columns क्या थे, नेम से स्टार्ट करो परसेंटेज तक, तो ये मेरा शेडेड एरिया, ये आउटपुट होगा वैशाली और अरिजीत 85 89। देखिए यही आउटपुट है, वैशाली अरिजीत 85 89। I L O C में मैं यहाँ पर सेम चीज़ करता हूँ, बट मैं यहाँ पर दूंगा पोजीशन वैल्यूज़। ये जो पोजीशन वैल्यूज़ हैं इनको दूंगा, ये zero one two zero one two जो इंटरनली असाइन होती हैं। तो ये भी बिल्कुल सिमिलर काम करेगा, ज़ीरो से लेके टू तक और वन से लेके टू तक। रोज़ ज़ीरो से स्टार्ट करो टू तक जाओ, कॉलम वन से स्टार्ट करो टू तक जाओ। तो चलिए देखते हैं, zero two and one two.
तो ज़ीरो से स्टार्ट करो, टू तक जाओ, तो टू से एक कम तक मुझे जाना पड़ता है यदि मैं इंटीजर पोजीशन यूज़ करता हूँ। यदि पोजीशन यूज़ कर रहे हैं तो एक कम तक हम जाएंगे। एंड एक और क्या था, वन से लेके टू तक, तो कॉलम में वन से स्टार्ट करो और टू तक हम जाओ जाएंगे। तो ये शेडेड एरिया आया, अद्रजा एंड वैशाली, तो यही आउटपुट आना चाहिए। ये देखिए अद्रजा एंड वैशाली, यहाँ पर ज़ीरो वन से स्टार्ट करो, टू तक मुझे जाना है तो टू से एक एंड माइनस वन यहाँ तक ही मैं जाऊँगा। तो यही शेडेड एरिया ये आएगा, यही आउटपुट आया था। जब भी आप पोजीशंस यूज़ करें तो आपको याद रखना है कि जो भी एंड वैल्यू आप यहाँ पर देंगे उससे एक कम तक जाएगा। जैसे मैं यहाँ टू दे रहा हूँ तो वन तक जाएगा, यहाँ भी टू दिया है तो वन तक जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। अब इसके बाद एंड डिम का यूज़ करके आप डायमेंशंस निकाल सकते हैं। चूँकि DataFrame टू डी रहता है तो ऑलवेज यहाँ DataFrame के लिए टू आएगा। डी एफ डॉट शेप से मैं शेप निकाल सकता हूँ। चूँकि मेरा DataFrame जो मैंने ऊपर बनाया था वो थ्री क्रॉस थ्री का था, इसलिए यहाँ पर थ्री कॉमा थ्री आ रहा है। थ्री क्रॉस थ्री का मतलब है तीन रोज़ हैं एंड तीन Columns हैं। डी एफ डॉट साइज से मैं साइज़ पता कर सकता हूँ। साइज़ का मतलब होता है इसमें कितने एलिमेंट हैं। तीन रोज़ थी और तीन Columns थे तो टोटल नाइन एलिमेंट्स होंगे, इसलिए यहाँ पर नाइन आ रहा है। Values, D F dot values करने से सारी ही वैल्यूज़ यहाँ पर आ जाएंगी नमपाई एरे के फॉर्म में। नमपाई एरे जो आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था। तो ये आउटपुट सारी रोज़ एक एक करके यहाँ पर आ गई, first row, second row, third row. So two D NumPy array के फॉर्म में आई है। ये लिस्ट है और इसके अंदर लिस्ट है। तो यहाँ पर हमने सारे ही attributes देख लिए। अब हम फोर्थ टॉपिक डिस्कस करते हैं जो कि है operations on rows and columns. यहाँ पर हम रोज़ को select करेंगे, ऐड, डिलीट करेंगे एंड rename करेंगे। तो select करना हम सबसे पहले देख लेते हैं। हम इस DataFrame को कंसीडर करके चल रहे हैं, इस पर ही ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे। ये वही DataFrame है जो लास्ट मैंने बनाया था, लास्ट हमने थर्ड टॉपिक में भी बनाया था। सो यहाँ पर रोल नंबर, नेम और परसेंटेज, ये कॉलम नेम है, ये सारी रो इंडेक्सेस हैं और ये वैल्यूज़ हैं। तो चलिए इन पर ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे select, then add, delete, फिर rename देखेंगे। तो select हम परफॉर्म करते हैं। Select हम रोज़ एंड Columns को करेंगे। सबसे पहले हम Columns को एक्सेस करना सीख लेते हैं। Columns को एक्सेस करने के लिए आप क्या करेंगे, ये सिंटैक्स है, इसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे? DataFrame का नेम डॉट कॉलम नेम। दूसरा वे है DataFrame का name brackets, capital brackets, then इसके अंदर कॉलम का नेम। यहाँ पर आप कॉलम का नेम दे सकते हैं या मोर देन वन कॉलम का नेम भी एक लिस्ट के फॉर्म में दे सकते हैं। सो एक वे ये है, दूसरा वे ये है। तो सबसे पहले फर्स्ट वे को देखते हैं। तो यदि मुझे रोल नंबर कॉलम निकालना है तो मैं क्या करूँगा, डी एफ देन ब्रैकेट और यहाँ इसके अंदर रोल नंबर, तो ये पूरा कॉलम निकल आएगा। यदि मुझे दो कॉलम निकालना है तो यहाँ पर लिस्ट के फॉर्म में मैं रोल नंबर और नेम दे दूंगा, तो ये रोल नंबर और नेम दो columns आ गए। इसके बाद दूसरा वे है ये, सो मैं लिखूंगा D F dot column name. So यहाँ पर कॉलम का नेम मैंने रोल नंबर दिया, D F dot roll number, so roll number column आ गया। लेकिन इस केस में आपको एक चीज़ याद रखना है, आपको D F dot roll number ऐसे नहीं देना है जैसे हम यहाँ पर दे रहे थे कोटेशन लगा के, वैसे नहीं देना है, ये गलत है। ना ही आपको यदि कोई कॉलम है जिसमें स्पेस है रोल नंबर, वो भी नहीं देना है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। आपको ऐसे ही कॉलम देना है जिसमें स्पेस ना हो और आपने कोटेशन यूज़ नहीं किए हैं, तभी आपका आउटपुट आएगा, नहीं तो एरर आ जाएगी। अब हम देख लेते हैं हम रोज़ को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। रोज़ को हम L O C and I L O C attribute का यूज़ करके एक्सेस कर सकते हैं। सो, जैसे हमने दिया था यहाँ स्टार्ट और एंड index होगा, कॉमा स्टार्ट और एंड कॉलम होगा। ठीक है, इसमें ये कंडीशन है both the index element will be included. जैसा कि हमने देखा था एल ओ सी में जो हम स्टार्ट और एंड index देते हैं वो दोनों इंक्लूड होते हैं, और I L O C में, I L O C में क्या होता है, यहाँ पर हम देंगे जैसे वन टू, यहाँ पर देंगे ज़ीरो टू, तो ये टू तक ना जाके स्टॉप माइनस वन तक जाता है। ठीक है, जो एंड रहेगा इसका उससे एक कम तक जाएगा। तो इन दोनों का ही यूज़ करके हम रोज़ को निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? यदि आप columns में कुछ ना दें तो इसका मतलब होता है मुझे सारे columns चाहिए। यदि मैं देता हूँ D F dot L O C और यहाँ पर दूंगा स्टार्ट रो ज़ीरो से लेके टू तक, और यहाँ कॉमा करके मैं कुछ ना दूँ, या फिर मैं कॉमा को भी ना दूँ और इसको क्लोज कर दूँ। इसका मतलब है मुझे सारे columns चाहिए। तो यदि मैं इस तरीके से वैल्यू देता हूँ, ये आई के लिए हो गया, और यदि एल ओ सी करता हूँ तो एल ओ सी यहाँ पर मैं स्टूडेंट वन से लेके स्टूडेंट थ्री ऐसे दे सकता हूँ। तो ये दोनों ही हो गए। तो यदि मैं एल ओ सी का यूज़ कर रहा हूँ तो मैं कुछ इस तरीके से वैल्यूज़ दे सकता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये D F dot L O C student one से लेके स्टूडेंट थ्री, तो ये सारी ही वन टू थ्री दे देगा मुझे। ये student one two three columns मैंने यहाँ पर नहीं दिए, ये वाली चीज़, इसका मतलब सारे Columns चाहिए मुझे। अब यदि मैं चाहता हूँ मुझे पर्टिकुलर वैल्यूज़ चाहिए तो लिस्ट ऑफ लिस्ट के फॉर्म में मैं ऐसे दे सकता हूँ। तो स्टूडेंट वन और स्टूडेंट टू जो मैंने यहाँ दिया वो आउटपुट में आ जाएगा। यदि मैं एक वैल्यू देता हूँ तो वही वैल्यू आ जाएगी, ये सीरीज़ के फॉर्म में आएगी। कैसे आई देखते हैं। ये मैंने दिया D F dot L O C और यहाँ पर दिया student one. So student one का रोल नंबर, नेम और परसेंटेज जो यहाँ पर रो के फॉर्म में थी ये, वो अब कैसे आ गई, एक सीरीज़ के फॉर्म में आ गई इस तरीके से। है वही चीज़, रो ही यहाँ पर आपको दिख रही है बट सीरीज़ के फॉर्म में। तो ये तीन वे से आप एक्सेस कर सकते हैं रो को। इसके बाद Columns को आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं, D F dot I L O C, sorry अभी I L O C के यूज़ करके भी आप रोज़ को एक्सेस कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं देखिए, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया था ये, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर पोजीशन वैल्यू देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर दिया है स्टूडेंट वन, स्टूडेंट वन की क्या पोजीशन वैल्यू है, स्टूडेंट वन की पोजीशन वैल्यू है ज़ीरो वन टू इस तरीके से। तो अब मैं वहाँ पर पोजीशन वैल्यू दूंगा, स्टूडेंट वन की पोजीशन वैल्यू है ज़ीरो, तो मैं यहाँ पर ज़ीरो दे दूंगा। D F dot I L O C zero, तो पूरी की पूरी रो निकल आएगी। स्टूडेंट वन की वैल्यू ज़ीरो थी, टू की वैल्यू वन है, तो यहाँ पर मैं ज़ीरो वन दे दूंगा। तो वही काम है, बस यहाँ पर आपको पोजीशंस देना है। सो I L O C का जब भी आप यूज़ करें तो आप पोजीशंस दें और एल ओ सी का यूज़ करें तो एक्चुअल कॉलम और रो index दें। चलिए हम सेकेंड चीज़ देखते हैं, adding column and rows into DataFrame. So columns और रोज़ को आप DataFrame में कैसे ऐड कर सकते हैं उसको हम देखते हैं। सो यदि मेरा, मेरा DataFrame डी एफ है और उसमें मुझे एक कॉलम एडमिशन नंबर ऐड करना है, तब मैं क्या करूँगा, डी एफ और यहाँ पर मैं नया कॉलम दूंगा, न्यू कॉलम जो भी है। यदि एडमिशन नंबर है तो एडमिशन नंबर दे दूंगा और यहाँ पर लिस्ट के फॉर्म में वैल्यूज़ दूंगा। वैल्यूज़ उतनी ही रहना चाहिए जितनी मेरी, जितने मेरे columns हैं। तो यहाँ पर तीन columns थे तो तीन वैल्यूज़ मैंने दी। तो सॉरी, जितनी वैल्यूज़, अ, रहना चाहिए जितनी की रोज़ हैं, तो वो रोज़ में यहाँ पर असाइन हो जाएंगी। So D F admission number आपने दिया तो डी एफ एडमिशन नंबर में one thousand, one thousand one और वन थाउजेंड टू यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि हम किसी रो को कैसे ऐड कर सकते हैं। अभी हमने देखा एडिंग अ कॉलम, अब हम देखते हैं एडिंग और मॉडिफाइंग रो। सबसे पहले एडिंग देखते हैं, फिर हम देखेंगे मॉडिफाई कैसे कर सकते हैं। तो यदि मुझे स्टूडेंट फोर यहाँ पर ऐड करना है तब मैं क्या करूँगा, D F dot L O C student four, जैसे कि हम एक्सेस कर रहे थे वही चीज़ हमें करना है, D F dot L O C, यहाँ पर मैं लिखता हूँ स्टूडेंट वन, तो स्टूडेंट वन एक्सेस हो जाता है। अगर मैं लिखूँगा स्टूडेंट फोर और नई वैल्यू असाइन कर दूंगा यहाँ पर रो, तो रो में मैंने तीन वैल्यूज़ असाइन की, जितने columns हैं उतनी वैल्यूज़ आपको देना है। तो यहाँ पर नई वैल्यू असाइन हो जाएगी four Mohan and ninety five. तीन columns थे तो तीन वैल्यूज़ यहाँ पर दिए आपने और तीन वैल्यूज़ असाइन हो गई। यदि आपको चेंज करना है किसी वैल्यू को तो आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे D F dot L O C और एग्जिस्टिंग रो index देंगे स्टूडेंट वन, और यहाँ पर जो भी वैल्यूज़ देंगे वो यहाँ पर अपडेट हो जाएंगी। यदि मैं स्टूडेंट वन देता हूँ तो स्टूडेंट वन की जो वैल्यूज़ हैं वो अब अपडेट हो जाएंगी यहाँ पर देने से। अब हम देखते हैं डिलीट कैसे कर सकते हैं columns एंड रोज़ को। सो Deleting columns देखते हैं पहले हम, फिर Deleting रोज़ देखेंगे। तो यहाँ पर तीन वेज हैं, आप डी ई एल का यूज़ कर सकते हैं, पॉप का यूज़ कर सकते हैं या ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, आप लिखेंगे डी ई एल, इसके बाद स्पेस देंगे, फिर लिखेंगे डी एफ, then यहाँ पर जो भी कॉलम आपको डिलीट करना है उसका नेम दे देंगे तो वो कॉलम डिलीट हो जाएगा। सेकेंड वे है, ये फर्स्ट हो गया, सेकेंड वे है डी एफ लिखेंगे डॉट आप पॉप लिखेंगे, उसके बाद ये फंक्शन है पॉप, इसके अंदर आप कॉलम नेम देंगे, जो भी कॉलम देंगे वो पॉप हो जाएगा। तीसरा है डी एफ डॉट ड्रॉप, जैसे ये भी फंक्शन है, इसके अंदर भी आप कॉलम का नेम देंगे, बट यहाँ पर आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा एक्सिस को। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, एक्सिस वन का मतलब होता है columns, क्योंकि columns भी ऐसे होते हैं सीधे, इसलिए वन से आप इसको याद रख सकते हैं। और एक्सिस ज़ीरो का मतलब होता है रोज़।
तो ये तीन वेज हैं। इन तीनों वेज में आपको ड्रॉप वाला याद रखना है कि ड्रॉप वाला डी एफ डॉट ड्रॉप करने से एक्चुअल में DataFrame से ड्रॉप नहीं करेगा, बस वो स्क्रीन पर प्रिंट करके दिखाएगा। तो यदि आपको DataFrame में भी चेंजेस करना है तब आपको लिखना पड़ेगा D F is equal to D F dot drop. So जो भी चेंजेस होंगे अब न्यू DataFrame में असाइन भी हो जाएंगे। अब हम देखते हैं deleting अ रो। सो रोज को कैसे डिलीट कर सकते हैं। Similarly D F dot drop लिखूंगा मैं, ब्रैकेट्स यहाँ पर रो दूंगा, comma x is equal to zero दे दूंगा। ज़ीरो का मतलब अभी मैंने बताया रोज होता है, तो x is equal to zero देने पर वो रो डिलीट हो जाएगी। यदि मैं दे रहा हूँ स्टूडेंट थ्री, तो यहाँ पर स्टूडेंट वन टू आया, थ्री डिलीट हो गया। सिमिलरली यहाँ पर जैसे मैंने रो, रोल नंबर डिलीट किया था तो ये दो Columns आए, रोल नंबर कॉलम डिलीट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं rename columns and rows of DataFrame. DataFrame में जो रोज एंड Columns हैं ये इंडेक्सेस हैं, इसको हम कैसे Rename कर सकते हैं। इसको Rename करने के लिए हमें यूज़ करना पड़ता है Rename फंक्शन का। Rename फंक्शन है इसलिए यहाँ पर स्मॉल ब्रैकेट्स हैं। अब किस DataFrame का चेंज करना है, यदि मुझे D F DataFrame change करना है तो मैं लिखूंगा डी एफ डॉट Rename. फिर इसके बाद मुझे ये दो पैरामीटर्स यूज़ करना पड़ेंगे, Columns एंड index. एस यहाँ पर लगाया, आप याद, याद रखिए यहाँ पर सिर्फ index है। सो Columns में दूंगा Columns और यहाँ पर equal to is equal to, ये सब कुछ मैं दे रहा हूँ Rename फंक्शन के अंदर। Rename फंक्शन यहाँ से स्टार्ट हुआ, मान लिया यहाँ ख़त्म होगा। यहाँ पर फिर मैं Dictionary दूंगा, Dictionary में old column colon new column, so ये, ये रहेगा की value old and new value उसकी वैल्यू में, की value old and new value उसकी वैल्यू में index, Dictionary की। सिमिलरली आप देंगे index is equal to की वैल्यू की वैल्यू। तो यदि मैं रोल नंबर को चेंज करके न्यू आर एन करना चाहता हूँ, देखिए न्यू आर एन हो गया, तो मुझे देना पड़ेगा रोल नंबर Dictionary के अंदर कोलन न्यू आर एन। तो इस तरीके से मेरा रोल नंबर चेंज हो जाएगा। नेम को मैं चेंज करना चाहता हूँ न्यू नेम, तो मैं दूंगा नेम को न्यू नेम, ये चेंज हो जाएगा यहाँ पर। परसेंटेज को मैंने चेंज नहीं किया तो वो वैसे ही है।
अब यदि मैं index को चेंज करना चाहता हूँ, स्टूडेंट वन को एस वन कर दिया मैंने, स्टूडेंट थ्री को एस थ्री कर दिया, तो यहाँ पर देखेंगे आप चेंज हो गए। तो ये दोनों चीज़ मुझे देना पड़ेंगी Rename में, और यहाँ पर आप देखेंगे कॉमा से सेपरेटेड हैं दोनों parameters. D F dot rename, यहाँ कॉमा, और दोनों मुझे यहाँ Columns दे दूंगा, यहाँ पर index दे दूंगा। ये परमानेंटली चेंज नहीं करता है, ये सिर्फ स्क्रीन पर प्रिंट करेगा। यदि आपको DataFrame में परमानेंटली चेंज करना है तो आपको लिखना पड़ेगा D F is equal to D F dot rename. इस तरीके से आपके DataFrame में चेंज हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर और देखते हैं DataFrame की कुछ बेसिक मेथड्स जो कि इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में आएगी। सबसे पहले हम एक DataFrame बना लेते हैं। डी एफ इम्पोर्ट पांडास किया मैंने, एक Dictionary बनाई। ये Dictionary of List है जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही दिखाया था आपको। उससे मैंने P D dot DataFrame function call करके ये Dictionary डेटा पास करी यहाँ पर, तो ये मेरा DataFrame बन गया। अब इस पर ही हम फंक्शंस को अप्लाई करेंगे। पहला फंक्शन है हेड। हेड क्या करता है, टॉप रोज निकालता है। यदि मैं करता हूँ हेड टू, सो टॉप से दो रोज आ जाएंगी, zero and one, Sheldon and Raj वाली, ये देखिए आ गई। यदि मैं माइनस टू करता हूँ सो टॉप से लेके माइनस टू तक, माइनस टू कहाँ पर आएगा, ये माइनस वन हो जाएगा, ये माइनस टू, तो माइनस टू से पहले तक, तो ये सारी रोज़ शेल्डन, राज और लियोनार्ड वाली रोज़ आ जाएंगी। तो देखिए ये आ गई। अगर मैं डी एफ डॉट हेड करता हूँ, डी एफ डॉट हेड, ये देखिए डी एफ डॉट हेड, और यहाँ कोई वैल्यू नहीं देता हूँ, तब क्या होगा, तब by default five rows will come. जब कोई वैल्यू नहीं देता हूँ तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है, फाइव, तो फाइव वैल्यूज़ आ जाएंगी। फाइव टॉप से गिनो, one two three four five, तो फाइव रोज़ आ जाएंगी, ये आ गई। इसके बाद है tail function. So tail function में क्या होता है, बॉटम से रोज़ आती हैं, बॉटम से, बॉटम रोज़। यहाँ पर भी देखिए, यदि मैं tail टू करता हूँ तो बॉटम से टू रोज़ आ जाएंगी, थर्ड और फोर्थ नंबर की। ये अपोजिट डायरेक्शन में नहीं आती हैं, ये याद रखना है आपको। ये है फोर्थ और थर्ड, दो रोज़ हैं, ये इसी ऑर्डर में आएंगी। ऐसा नहीं आएगा कि पहले फोर्थ नंबर रो आ गई फिर थर्ड नंबर। तो आप tail भी यूज़ कर रहे हैं तो पहले थर्ड नंबर रो आएगी फिर फोर्थ नंबर। अगर मैं करता हूँ tail minus two, so tail में नीचे से रोज़ आती हैं, यहाँ से नीचे से, तो ये माइनस वन हो जाएगा, ये माइनस टू टेल के लिए। तो यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक ये सेकेंड, थर्ड और फोर्थ नंबर वाली रो आउटपुट में आना चाहिए। सो देखिए सेकेंड, थर्ड और फोर्थ नंबर की रो आ गई। अगर मैं करता हूँ D F dot tail, so by default five rows आती हैं। तो देखिए zero one two three four five rows आ गई। तो ये था टेल फंक्शन। अब आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं मिन फंक्शन को। सो मिन फंक्शन क्या करता है, किसी भी पर्टिकुलर कॉलम की मिनिमम वैल्यू निकालता है। यदि मैं करता हूँ डी एफ डॉट मिन, तब क्या होगा, सारे columns की मिनिमम वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। यदि मुझे किसी पर्टिकुलर कॉलम की चाहिए तो मैं क्या करूँगा, डी एफ यहाँ पर पर्टिकुलर कॉलम निकालूंगा डॉट मिन, तो अब सिर्फ एज की मिनिमम वैल्यू आएगी। तो देखिए यहाँ थर्टी फाइव आ गई। यदि सारे columns की निकालना है तो आप करेंगे डी एफ डॉट मिन, तो एक सीरीज़ के फॉर्म में डेटा यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। सिमिलरली max है तो सारे columns की निकालना है तब आप क्या करेंगे, D F dot max. Particular column की निकालना है so D F age dot sum, sorry ये max है, यहाँ पर लिखा रहेगा D F age dot max. यहाँ पर गलती से सम लिख गया है, ये सम नहीं है, max, ये वाली चीज़ आएगी। तो कॉलम की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, एज कॉलम की मैक्सिमम वैल्यू ये है फोर्टी टू, तो यहाँ पर फोर्टी टू आएगा, फोर्टी टू आउटपुट आएगा। अब सम करेंगे तो एज कॉलम का सम आ जाएगा। यदि सारे columns का सम चाहिए तो डी एफ डॉट सम कर दिया। count, एक कॉलम में कितनी वैल्यूज़ हैं वो आ जाएंगी, फाइव वैल्यूज़ हैं वो आ जाएगी। डी एफ डॉट मीन करने से एवरेज आ जाएगा। यदि सारे ही columns का एवरेज चाहिए तो डी एफ डॉट मीन कर दूंगा तो सारे columns का एवरेज आ जाएगा। यदि पर्टिकुलर कॉलम का चाहिए तो डी एफ एज करने से, D F age dot mean करने से एज कॉलम का एवरेज आएगा। अब हम आगे चलते हैं थोड़ा सा और अब हम बात करेंगे सी एस वी फाइल से DataFrame बनाना, सी एस वी फाइल से DataFrame बनाना और DataFrame से सी एस वी फाइल बनाने की। सो DataFrame से सी एस वी फाइल हम बनाते हैं using to C S V function से, और सी एस वी से DataFrame हम पहले ही पढ़ चुके हैं, read C S V, read underscore C S V function से बनाते हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ देखने वाले हैं, रीड सी एस वी, इसके बाद हम देखेंगे to C S V.
सो read C S B भी पांडास के अंदर है, जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया था। Read C S B, read C S B pandas के अंदर है तो मुझे पांडास इंपोर्ट करना पड़ेगा, फिर मुझे pandas dot read C S B करना पड़ेगा, उसके बाद ब्रैकेट लगाऊंगा, यहाँ पर सी एस बी फाइल देना पड़ेगी। अभी तक हमने सिर्फ सी एस बी फाइल दी थी और DataFrame बन गया था। अभी तक हमने उसके ये सारे पैरामीटर्स को डिस्कस नहीं किया था। चलिए इन सारे पैरामीटर्स को एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। फाइल और फाइल पाथ और बफर, इसमें हम अपनी सी एस बी फाइल का पाथ देंगे। अगर मेरी ये सी एस बी फाइल है, इसमें देखिए ये जो Columns हैं कॉमा सेपरेट है, उसके बाद रोज़ की वैल्यू भी कॉमा सेपरेट करके लिखी हुई है, ये कॉमा कॉमा। तो फाइल पाथ और बफर पैरामीटर सबसे पहले हम इसको डिस्कस करते हैं, फिर हम separator, delimiter, header, name, index column and D type को भी देखेंगे, एक एक करके सबको देखेंगे। ये हमारा फाइल पाथ और बफर। तो यदि आपको DataFrame बनाना है तो सबसे पहले आपको इंपोर्ट पांडाज एस पी डी करना पड़ेगा, फिर आप करेंगे D F is equal to P D dot read C S B, फिर यहाँ पर आप सी एस बी फाइल देंगे, जैसा कि हम स्टार्टिंग में ही देख चुके हैं। तो इससे मेरा DataFrame बन जाएगा, ये ऐसा DataFrame बनेगा जिसमें ये सारे Columns जो फर्स्ट रो थी सी एस बी फाइल की वो कॉलम के नेम बन जाएंगे और बाकी यहाँ पर जितनी चीज़ें हैं वो रोज़ बन जाएंगी। कॉमा सेपरेट है उस तरीके से कॉलम डिसाइड हो जाएंगे। ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम, यहाँ कॉमा के बाद ये थर्ड कॉलम। अब इस चीज़ को मैं इन दो तरीके से भी लिख सकता हूँ। मैं लिखूँगा P D dot read C S B, similar है, यहाँ भी सिमिलर है। उसके बाद मैं लिख सकता हूँ इस फाइल को मैं इस पैरामीटर में इक्वल टू करके दे सकता हूँ, सिंपल भी दे सकता हूँ, इस पैरामीटर में इक्वल करके भी दे सकता हूँ। दूसरी चीज़, ये तो था रिलेटिव पाथ, यदि मेरी फाइल उसी फोल्डर में है जिस फोल्डर में मैं कोडिंग कर रहा हूँ, उसके बाद यदि उस फोल्डर में नहीं है तो मैं एब्सोल्यूट पाथ का यूज़ करूँगा, तो यहाँ मुझे फुल पाथ देना पड़ेगा जहाँ पर मेरी सी एस बी फाइल है। तो यहाँ पर जो स्लैश लगे हैं वहाँ डबल स्लैश आपको कर देना है, तो आपको एरर नहीं आएगी, क्योंकि ये एस्केपिंग सीक्वेंस कहलाता है ये वाला स्लैश। तो यहाँ पर दो स्लैश देंगे तो पाइथन इसको एक स्लैश जैसे कंसीडर करेगा। तो ये मेरा DataFrame डी एफ बन जाएगा। तो इस तरीके से DataFrame बनेगा। आप ये यूज़ कीजिए, ये यूज़ कीजिए, या फिर ये आप अपने अकॉर्डिंगली यूज़ कर सकते हैं। तो अब आगे हम इस वाले पैरामीटर को नेम देके यूज़ नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम अपनी सी एस बी फाइल देंगे। तो ये था फाइल पाथ और बफर पैरामीटर।
इसके बाद है सेप और डिलीमीटर पैरामीटर। दोनों ही पैरामीटर जो हमने ऊपर देखे थे, ये वाला सेप और डिलीमीटर दोनों ही एक ही हैं। यदि आप सेप यूज़ करना चाहें तो सेप यूज़ करें, डिलीमीटर यूज़ करना चाहें तो डिलीमीटर यूज़ करें। जैसा कि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि यहाँ पर आपकी जो CSV फाइल है वो कॉमा से सेपरेट होती है। मान लिया वो कॉमा से सेपरेट नहीं है, प्लस सिंबल से सेपरेट है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये सारी ही वैल्यूज़ प्लस से सेपरेट हैं। देखें, तब मुझे क्या करना पड़ेगा, तब मुझे CSV फाइल देना पड़ेगी, कॉमा यहाँ पर सेप की वैल्यू प्लस देना पड़ेगी। मैं पाइथन को बता रहा हूँ कि जो वैल्यू CSV फाइल में है वो प्लस सिंबल से सेपरेटेड है। या फिर मैं delimiter is equal to plus कर सकता हूँ, इन दोनों का वर्क एग्जैक्टली सिमिलर ही है। तो आप देखिए DataFrame मेरा बन जाएगा। जैसा मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही, जब हम DataFrame को क्रिएट करना सीख रहे थे, कि यहाँ पर ये कॉमा सेपरेट भी हो सकती हैं या फिर किसी पर्टिकुलर सिंबल से सेपरेट हो सकती हैं। यदि डॉलर से सेपरेट है तो यहाँ पर आपको डॉलर देना पड़ेगा, तो आपका DataFrame बन जाएगा। यदि आप नहीं देते हैं डॉलर, तब क्या होगा, तब ये पूरा का पूरा एक सिंगल कॉलम में आ जाएगा। आप इसको प्रैक्टिकल करके देखिएगा, आपको समझ आ जाएगा। इसके बाद हेडर पैरामीटर, तो यहाँ पर जो ये CSV फाइल थी जिसको हमने यहाँ पर देखा था, यदि मैं चाहता हूँ ये जो फर्स्ट लाइन है वो हेडर ना बने, ये जो सेकंड लाइन है वो हेडर बन जाए, तो मैं इसको बता सकता हूँ पाइथन को कि मुझे फर्स्ट नंबर वाली लाइन, जो सबसे ऊपर लाइन है वो ज़ीरो नंबर की कहलाती है, सेकंड लाइन फर्स्ट नंबर, तो फर्स्ट नंबर वाली लाइन मुझे हेडर चाहिए। तो देखिए ये वाली लाइन हेडर बन गई और उसके ऊपर जो लाइन थी वो चली गई, उसको पाइथन ने फिर रीड नहीं किया। तो हेडर का मतलब है कि फर्स्ट नंबर वाली लाइन से रीड करो। तो ये फर्स्ट नंबर वाली लाइन जो है वो कॉलम के नेम्स बन गई। अगर मैं यहाँ पर एक लिस्ट देता हूँ तो क्या होता है, देखिए ज़ीरो नंबर और टू नंबर वाली लाइन को हेडर बना दो। सो ज़ीरो नंबर वाली लाइन ये हो गई और टू नंबर वाली लाइन में ये था वैशाली, तो ये वाली लाइन भी हेडर बन गई। तो दो हेडर हो गए अभी, और टू के बाद से डेटा पढ़ा गया, तो ये थर्ड नंबर वाली लाइन से डेटा पढ़ा गया। सो ज़ीरो नंबर और टू नंबर ये दोनों हेडर बन गए, और टू नंबर के बाद जो थ्री नंबर वाली लाइन थी वो मेरी रो में आ गई, ये रो बन गई। तो इसमें सिर्फ एक ही रो है। नेम पैरामीटर, नेम पैरामीटर का यूज़ होता है यदि मैं चाहता हूँ कि मेरे जो DataFrame बन रहा है उसमें मैं खुद से कॉलम नेम्स दूँ, तो यहाँ पर मैं यूज़ कर सकता हूँ P D dot read C S V, C S V का नाम, comma names is equal to A B C. यहाँ पर आपको उतने ही नेम देना है जितने की Columns हैं। तो देखिए ए बी सी ये क्या हो गया, ये बन गया कॉलम नेम और ये मेरे Columns आ गए। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे कि जो मेरी फर्स्ट रो थी CSV फाइल की, रोल नंबर, नेम और परसेंटेज, तो ये भी डेटा बन गया, लेकिन मुझे इसको डेटा नहीं बनाना था। तब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे header is equal to zero बोलना पड़ेगा। इसका मतलब है कि इस रोल नंबर, नेम और परसेंटेज वाली लाइन को हेडर बनाओ और उसको Rename करके ए बी सी कर दो। तो अब ये हेडर बने और ये Rename होके ए बी सी हो गए। तो अब जो मेरा डेटा आया वो देखिए ज़ीरो नंबर index पर ये वाली रो आई, ये वाली यहाँ से। तो इस तरीके से मैं नेम्स पैरामीटर का यूज़ कर सकता हूँ। Index कॉलम पैरामीटर, तो यहाँ पर मैं रीड सी एस वी का यूज़ करूँगा, सी एस वी फाइल दूंगा और index कॉलम पैरामीटर का मतलब होता है कि मैं ये index जो आपको दिख रहे थे अभी तक, यदि किसी कॉलम को मैं index बनाना चाहूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर देता हूँ कॉलम नंबर टू को मैं index बनाना चाहता हूँ, तो परसेंटेज वाला ये कॉलम अब index बन जाएगा। तो यहाँ पर ज़ीरो वन टू की जगह देखिए एट्टी, एट्टी टू और एट्टी फोर हो गया और यहाँ पर परसेंटेज कॉलम का नेम लिखा आ रहा है। तो ये वाला कॉलम अब index बन गया और बाकी यहाँ पर अदर कॉलम डेटा में आ गए। तो यहाँ पर index कॉलम पैरामीटर का यूज़ करके आप किसी पर्टिकुलर कॉलम को index बना सकते हैं DataFrame का। अब हम देखते हैं dtype parameter. So dtype parameter का काम होता है, यदि आप रीड सी एस वी का यूज़ करके DataFrame बना रहे हैं तो किसी पर्टिकुलर कॉलम को या सारे Columns को आप डेटा टाइप खुद से असाइन कर सकते हैं यदि आप डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप नहीं देना चाहते। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा D type is equal to यहाँ पर Dictionary और यहाँ पर मैं उस कॉलम का नेम और उसकी न्यू डेटा टाइप दे दूँगा। तो यहाँ पर देखिए आप अभी तक 80, 82 और 84 आ रहा था, अब ये फ्लोट वैल्यू बन के आ गया क्योंकि मैंने यहाँ पर इसकी डेटा टाइप चेंज कर दी। अब हम बात करते हैं to_csv। जैसे हमने देखा था DataFrame से CSV बनाने के लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा to_csv फंक्शन। सो हम to_csv को देख लेते हैं अभी। To_csv से हम कोई DataFrame एग्जिस्टिंग है उससे CSV फाइल बना सकते हैं। सो DataFrame रहता है पाइथन में और CSV फाइल आप उसको अपने कंप्यूटर पर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो ये DataFrame मैंने बना लिया पहले, ये देखिए ये DataFrame है। अब इससे मैं सी, CSV फाइल बनाऊंगा। तो CSV फाइल बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगा to C S B function का। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा डी एफ डॉट, वहाँ पर मैं लिख रहा था P D dot read C S B, क्योंकि मुझे पांडास का यूज़ करके DataFrame बनाना था। अब यहाँ पर मुझे DataFrame का यूज़ करके सी एस वी फाइल बनाना है, तो मैं यहाँ लिखूँगा DataFrame dot to C S V. फिर उसके अंदर कुछ पैरामीटर्स दूंगा, वो पैरामीटर्स हम देख लेते हैं। पहला पैरामीटर है फाइल और बफर पाथ, फाइल अंडरस्कोर और अंडरस्कोर बी यू एफ। तो ये है ये वाला पैरामीटर, इज इक्वल टू करके मैं सी एस वी फाइल दूंगा जहाँ पर मुझे DataFrame का डेटा सेव करना है। या फिर मैं इसको नहीं भी दूं, डायरेक्टली सी एस वी फाइल दे दूं तब भी काम बन जाएगा। या फिर यदि मेरा जो सी एस वी फाइल है वो मुझे किसी पर्टिकुलर लोकेशन पर सेव करना है तब मैं दे सकता हूँ D F dot to C S V और उसका फुल पाथ। तो अब जो मेरी सी एस वी फाइल बनेगी वो इस लोकेशन पर जाके डेस्कटॉप पर सेव हो जाएगी। तो अगर मैं इसको रन करता हूँ और मेरा DataFrame कुछ इस तरीके से है, तो अब मेरे डेस्कटॉप पर ये फाइल बन जाएगी जिसका नेम होगा S T U underscore P E R, जो मैंने यहाँ पर दिया है, और उसका डेटा कुछ इस तरीके से होगा। सारी रो की वैल्यू कॉमा सेपरेट होके आ जाएगी। बाय डिफ़ॉल्ट कॉमा से सेपरेट होती है। इसको आप चेंज कर सकते हैं। कैसे? यूजिंग सेप पैरामीटर। यदि मैं यहाँ पर दूंगा D F dot to C S V, मेरी C S V file, then sep is equal to hash tag. तो आप देखेंगे जो कॉमा से सेपरेट आ रहा था अब यहाँ पर हैश टैग से सेपरेट होके आ जाएगा। ये देखिए हैश टैग, ये हैश टैग है, यहाँ पर हैश टैग, यहाँ पर, ये सारे हैश टैग से सेपरेट होके आ गए। अब इस DataFrame में से यदि मैं किसी पर्टिकुलर कॉलम को निकालना चाहूँ, सारे कॉलम नहीं चाहिए मुझे, किसी पर्टिकुलर कॉलम को निकालना चाहूँ, तब मैं यहाँ पर कॉलम पैरामीटर का यूज़ कर सकता हूँ। मैं लिखूँगा D F dot to C S V, मेरी सी एस वी फाइल का नाम जहाँ पर मुझे डेटा सेव करना है, और कॉलम कौन-कौन से columns चाहिए उसको लिस्ट के फॉर्म में मैं यहाँ दे दूँगा। तो देखिए यहाँ पर सिर्फ एक कॉलम आ गया बाय डिफ़ॉल्ट कॉमा सेपरेट होके। तो आप ये भी ध्यान दीजिए यहाँ पर जब मैंने DataFrame को एक्सेस किया D F dot to C S V से, तब यहाँ पर देखिए ये इंडेक्सेस भी इसके साथ आ रहे हैं। देखा आपने, ये वाले इंडेक्सेस स्टूडेंट वन टू थ्री थे, वो ज़ीरो वन टू थ्री होके आ रहे हैं, जो इंटरनली असाइन होती हैं पोजीशंस। अगर मैं चाहता हूँ इसको रिमूव करना तो मैं index parameter का यूज़ कर सकता हूँ। और आपने एक चीज़ और देखी यहाँ पर, कि यहाँ पर कॉलम नेम्स भी आ रहे हैं। तो यदि मैं चाहता हूँ इन Columns को भी रिमूव करना, तब मैं यहाँ पर Columns पैरामीटर का यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं, तब मैं यहाँ पर हेडर पैरामीटर का यूज़ कर सकता हूँ। तो हेडर को यदि मैं ज़ीरो फॉल्स करता हूँ तो अब हेडर नहीं आएगा। आप देखिए हेडर के नेम नहीं आए। यदि मैं यहाँ पर index को फॉल्स करता हूँ तो यहाँ पर ज़ीरो वन टू थ्री जो आ रहा था वो नहीं आया। यदि मैं दोनों को फॉल्स कर देता हूँ तो यहाँ पर रो index भी नहीं आए, कॉलम index भी नहीं आए। तो आप चाहते हैं यदि इन सारे पैरामीटर्स को साथ यूज़ करना जितने भी हमने पढ़े हैं तो भी आप कर सकते हैं। सो ये था हमारा DAY 3 जिसमें हमने पूरा DataFrame कवर किया। I hope आपको समझ आया होगा। यदि कहीं भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही में आप इस PDF को जिससे मैं पढ़ा रहा हूँ परचेज़ करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर जाकर परचेज़ कर सकते हैं। Thank you. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और हम बात करेंगे अब डे 4 की, जिसमें हम मैटप्लॉटलिब लाइब्रेरी को पूरा कवर करेंगे, जिसमें line plot, bar graph, histogram और कस्टमाइजेशन ऑफ प्लॉट देखेंगे।